यूं तो सफर पर हर किसी का कदम होता है, मन्जिले मिलती उसे हैं जिसके होसलों में दम होता है। देश के यशस्वी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के निद्रित्व में वर्ष 2014 से आज तक पिछले सढ़े साथ वर्षों में देश में सडक, बिजली, पानी, शिक्षा, स्वास्त जैसे क्षेत्रों में अनवरत कारे हुआ है। उत्तरा खंड को भी प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी के विजन और स्रिजन का निरंतर लाप मिल रहा है। इसी कड़ी में प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा 4 दिसंबर को उत्तरा खंड में लगभग 18,000 कोड रुपे लागत की परियोजनाओं का उद्गाटन और छिला नियास किया जा रहा है। इस एक्सप्रेस वे का शिला नियास किया जा रहा है। दिल्ली देहरदून एक्सप्रेस वे से हरिद्वार की बीच 51 किलोमीटर लंबाई में ग्रीन फिल्ड अलाइनमेंट का शिला नियास किया जा रहा है। जिसकी लागत 2100 करोड रुपे है। लागत से 50 किलोमीटर मार्क का शिला नियास तथा NH 119 के अंतरगत नजीबाबाद और कोड़द्वार के मध्य 108 करोड रुपे की लागत से 15 किलोमीटर सडक चोड़ी करण कारे का शिला नियास भी किया जा रहा है। इन सडकों से उत्राखन राज्य एवं सीमावर्ति क्षेत्रों की कनेक्टिविटी में व्यापक सुधार होगा। इस्थानिय उद्योगों तथा व्यापारिक गतिविध्यों के साथ ही राज्य में बल्टन उद्योग को बढ़ावा मिलेका। जनपद हरिद्वार में 538 करोड रुपे की लागत से मेडिकल कॉलेज का निर्माण किया जा रहा है। इस मेडिकल कॉलेज के निर्माण से उत्तराखंड के देहरादून, हरिद्वार, गणवाल परिक्षेतर के साथ साथ उत्तर प्रदेश के सीमावर्ती जनपदों के नागरिकों को भी उच्च गुणवत्ता युक्त स्वास से सुविधाओं का लाप मिलेगा। देहरादून में जनता के सुविधाओं के लिए जलापूर्ती, सडक एवं जल निकासी प्रणाली के सुधार के लिए 724 करोड रुपे की योजना पर काम किया जा रहा है। इस पर योजना से लगभग धाई लाग की आबादी को लाप होगा। विश्व भर के हिंदों की आस्था के केंडर चार धाम के विकास के प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी के संकल्प के तहत श्री बद्रनात धाम में भी 220 करोड एवं गंगोत्री यमनोत्री धाम में 54 करोड रुपे की लागत से अविस्थापना विकास कारियों का शिला न्यास किया जा रहा है जिसका उद्देश बद्रनात एवं गंगोत्री यमनोत्री धाम का विकास एक स्मार्ट आंध्यात्मिक नगर के रूप में करना है जनपत्तीहरी में स्थित विश्व प्रसिद लक्षमन जूला सेतू के विकल्प के रूप में इसके महत्व एवं करिमा के अनुरूप इसके साथ ही 69 करोड रुपे की लागत से लगभग 133 मीटर लंबे एक नए सेतू का शिला न्यास किया जा रहा है ये पुल परिटगों के साथ साथ इस्थाने निवासियों व्यापारिक प्रतिष्ठानों के लिए अतियंत लापकारी होगा देहरदुन शेहर को बच्चों के अनकूल बनाने के लिए 58 करोड रुपे की लागत से चाइल्ड फ्रेंडली सिटी प्रोजेक्ट की शुरुआत की जा रही है इस प्रोजेक्ट की अंतरगत चिनहित 6 मुख्य मार्गों पर सित 34 स्कूलों के बच्चों को सुरक्षित आवागमन का लाप मिलेगा प्रधान मंत्री श्रीन रेंद्र मोदी द्वारा साथ महत्वपूर परियोजनाओं एवं कार्यों का लोकार पढ़ किया जा रहा है इस परियोजना से प्रतिवर्ष लगभग 350 मिलियन यूनिट बिजली का उत्पादन होगा जो उत्तरी ग्रिट को सप्लाई की जाएगी इस परियोजना से उत्तराखंड राज्य में बिजली आपूर्ती और सुद्रिड होगी इस परियोजना से इस्थानी स्तर पर बड़ी संख्या में रोजगार के अवसर भी स्रिजित होंगे चारधाम औल वेदर रोड परियोजना के अंतरकत एनेच अठावन पर विभिन्ने स्थानों पर मारके चोड़ी करण एवं भूसकलन प्रभायुत क्षेत्रों का उपचार कारे पूर्ण कर लिया गया है इन सभी कार्यों की लागत लगभग 689 करोड है जिनका प्रधान मंत्री श्री निरेंद्र मूदी द्वारा लोकार पढ़ किया जा रहा है इन कार्यों से चारदाम यात्रा और अधिक सुगम एवं सुरक्षित हुई है तथा इस्थाने निवासियों को अतियंत लाभ पहुँचा है उत्राखन राजसेइत हिमाले की संस्कृति कला एवं रंग बंच की सम्रिद्ध धरोहर के संरक्षन एवं संवर्धन को प्रोसाहन देने के लिए 67 करोड रुपे की लागत से देहरादून में निर्मित हिमाले संस्कृति केंद्र का लोकार पढ़ किया जा रहा है देहरादून में स्थित सगंद पौधा केंद्र में 40 करोड रुपे की लागत से 6 नई अत्याधूनिक प्रयोग शालाएं राश्ट्र को समर्पित की जा रही है इन प्रयोग शालाओं के बनने से सगंद पौध से संबंधित इस्थानिय क्रिशी अनुसंधान को बढ़ावा मिलेगा तथा किसानों की आय में वृद्धी के सरकार के संकल्प को और मजबूती मिलेगी केंद्र और राज की डबल इंजन की सरकार उत्राखंड पकड़ रहा विकास की रफ्तार